सिध्धार्टनगर के भनवापूर विकास खंड में गोवर्धन पूजा के दिन तरहर गौसाला में ग्राम परधान के द्वारा पूजा की गई जिसमें मौके पर सनातन सुरक्षादल के राष्ट्री अध्यक्षरवी प्रकास चत्रुवेदी और भनवापूर एपियो अब्दुल कयूं उपस्तित रहे कहा गया कि जब भगवान इंद्र जब एक बार कोपित हुए थे तो उन्होंने मुस्लाधार बारिस किया इस समय भगवान क्रिष्ट ने गोकुल वासियों की रक्षा के लिए गोवर्धन परवत को उठा लिया था तभी से गोवर्धन पूजा की परंपरा शुरू हो गई जिसको लेकर आज तर तरहर गौसाला में इस पूजा का आयोजन किया गया पूजा का बहुत ही पामन परव है इस दिन गोवमाता का पूजा किया जाता है और अत्यन्त जरूरी की हर गोवमाता को भोजन उपलब्द कराया जाना चाहिए और यहाँ पर आज इस गोवमाता को गुड़, चना, केला, इत्यादी, फल खिला कर और माला पहना कर और हर एक गोवमाता को यहाँ पर भोजन की वे उस्ता कराई गई है और हम लोगों का भी यही उद्देश से होता है कि हर गोवमाता खुस हाल रहें, गोवमाता अगर खुस हाल है तो हम सभी खुस हाल है गौमाता के जो है शरीर में समस्ते देवी देउताओं का वास होता है जै स्री राम जै गौमाता की अपना